यस्य स्मरण मात्रेण जन्म संसार बंधनात् विमुच्यते नमस्तस्मै विष्णवे प्रभु विष्णवे। ओम जय श्री हरि विष्णु। आप सभी भक्तों को Nirjala Ekadashi की मंगल शुभकामनाएं। दोस्तों, निर्जला एकादशी का व्रत वर्ष भर की 24 एकादशियों में सबसे श्रेष्ठ माना जाता है। ज्येष्ठ मास के शुक्ल पक्ष की Ekadashi होती है ये, और इस दिन निर्जल रहकर भगवान श्री हरि विष्णु की पूजा आराधना करते हुए रात्रि जागरण करते हुए व्रत रखा जाता है। बिल्कुल निर्जल और निराहार ज्येष्ठ मास की तपती गर्मी में रहना एक तपस्या के समान होता है, इसलिए इस Ekadashi को सर्वश्रेष्ठ Ekadashi माना गया है। और मात्र Nirjala Ekadashi का व्रत धारण कर लेने से संपूर्ण वर्ष भर की Ekadashi का फल हमें प्राप्त हो जाता है। इसलिए ज़्यादातर भक्त जो एकादशियों का व्रत नहीं भी करते हैं वो भी Nirjala Ekadashi का व्रत अवश्य करते हैं। और Nirjala Ekadashi व्रत की कथा सुनने मात्र से हजारों अश्वमेघ यज्ञ का फल प्राप्त होता है। इसलिए अगर आप व्रत करते हैं तब तो आप कथा सुनते ही हैं, लेकिन जो भक्त व्रत नहीं भी कर पाते हैं उन्हें भी Nirjala Ekadashi व्रत की कथा अवश्य सुननी चाहिए। तो आज की वीडियो में Nirjala Ekadashi व्रत की पावन कथा सुनाने वाली हूँ और कथा के बाद Nirjala Ekadashi व्रत की पूजा विधि और पारण के शुभ मुहूर्त के बारे में भी संपूर्ण जानकारी आपसे शेयर करूंगी, इसलिए वीडियो को अंत तक देखिए। तो सबसे पहले भगवान श्री हरि विष्णु का अपने मन में ध्यान करते हुए Nirjala Ekadashi व्रत की पावन कथा का श्रवण करते हैं। Nirjala Ekadashi Vrat Katha. ज्येष्ठ मास के कृष्ण पक्ष की Ekadashi का विस्तृत वर्णन सुनने के बाद युधिष्ठिर ने भगवान श्री कृष्ण से कहा, हे जनार्दन, ज्येष्ठ मास के शुक्ल पक्ष में जो Ekadashi पड़ती हो कृपया उसका वर्णन कीजिए। भगवान श्री कृष्ण ने कहा, हे राजन, इसका वर्णन परम धर्मात्मा सत्यवती नंदन व्यास जी करेंगे, क्योंकि ये संपूर्ण शास्त्रों के तत्वज्ञ और वेद वेदांगों के पारंगत विद्वान हैं। Nirjala Ekadashi व्रत का पौराणिक महत्व और व्याख्यान भी कम रोचक नहीं है। जब सर्वज्ञ वेद व्यास ने पांडवों को चारों पुरुषार्थ, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष देने वाले Ekadashi व्रत का संकल्प कराया था, तब वेद व्यास जी कहने लगे, कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष दोनों पक्षों की Ekadashi में अन्न खाना वर्जित है। द्वादशी के दिन स्नान करके पवित्र होकर फूलों से भगवान केशव की पूजा करें। फिर नित्य कर्म समाप्त होने के पश्चात पहले ब्राह्मणों को भोजन देकर अंत में स्वयं भोजन करें। यह सुनकर भीमसेन बोले, हे परम बुद्धिमान पितामह, मेरी उत्तम बात सुनिए। राजा युधिष्ठिर, माता कुंती, द्रौपदी, अर्जुन, नकुल और सहदेव ये Ekadashi को कभी भोजन नहीं करते तथा मुझसे भी यही कहते हैं कि हे भीमसेन, तुम भी भोजन न खाया करो। परंतु मैं उन लोगों से यही कहता हूँ कि मुझसे भूख बिल्कुल नहीं सही जाएगी। भीमसेन की बात सुनकर व्यास जी बोले, यदि तुम नरक को दूषित समझते हो और तुम्हें स्वर्गलोक की प्राप्ति अभिष्ट है तो दोनों पक्षों की एकादशियों के दिन भोजन नहीं करना चाहिए। भीमसेन बोले, महाबुद्धिमान पितामह, मैं आपके सामने सच कहता हूँ, मुझसे एक बार भोजन करके भी व्रत नहीं किया जा सकता, तो फिर उपवास करके मैं कैसे रह सकता हूँ? मेरे उदर में वृक नामक अग्नि सदा प्रज्वलित रहती है, अतः जब मैं बहुत अधिक खाता हूँ तभी यह शांत होती है। इसलिए हे महामुने, मैं पूरे वर्ष भर में केवल एक ही उपवास कर सकता हूँ। हे महामुने, जिससे स्वर्ग की प्राप्ति सुलभ हो तथा जिसके करने से मैं कल्याण का भागी हो सकूं, कोई ऐसा एक व्रत निश्चय करके बताइए, मैं उसका यथोचित रूप से पालन करूंगा। व्यास जी ने कहा, हे भीम, ज्येष्ठ मास में सूर्य वृष राशि पर हो या मिथुन राशि पर, शुक्ल पक्ष में जो Ekadashi हो उसका यत्नपूर्वक निर्जल व्रत करो। केवल कुल्ला या आचमन करने के लिए मुख में जल डाल सकते हो, उसको छोड़कर किसी प्रकार का जल विद्वान पुरुष मुख में न डालें, अन्यथा व्रत भंग हो जाता है। Ekadashi को सूर्योदय से लेकर दूसरे दिन के सूर्योदय तक मनुष्य जल का त्याग करें तो यह व्रत पूर्ण होता है। तदनंतर द्वादशी को प्रभात काल में स्नान करके ब्राह्मणों को विधि पूर्वक जल और सुवर्ण का दान करें। इस प्रकार सब कार्य पूरा करके जितेंद्रिय पुरुष ब्राह्मणों के साथ भोजन करें। वर्ष भर में जितनी एकादशियां आती हैं उन सबका फल Nirjala Ekadashi का पालन करने मात्र से मनुष्य प्राप्त कर लेता है, इसमें तनिक भी संदेह नहीं है। शंख, चक्र और गदा धारण करने वाले भगवान केशव ने मुझसे कहा था कि यदि मानव सबको छोड़कर एकमात्र मेरी शरण में आ जाए और Ekadashi को निराहार रहे तो वह सब पापों से छूट जाता है। हे कुंती नंदन भीम, एकादशी व्रत करने वाले पुरुष के पास विशालकाय, विकराल आकृति और काले रंग वाले दंडपाशधारी भयंकर यमदूत कभी नहीं जाते। अंतकाल में पीताम्बरधारी, सौम्य स्वभाव वाले, हाथ में सुदर्शन धारण करने वाले और मन के समान वेगशाली विष्णुदूत आखिर इस वैष्णव पुरुष को भगवान विष्णु के धाम में ले जाते हैं। अतः Nirjala Ekadashi को पूर्ण यत्न करके उपवास करो और श्री हरि का पूजन करो। स्त्री हो या पुरुष, यदि उसने मेरु पर्वत के बराबर भी महान पाप किया हो तो वह सब इस एकादशी व्रत के प्रभाव से भस्म हो जाता है। जो मनुष्य उस दिन जल के नियम का पालन करता है वह पुण्य का भागी होता है। उसे एक एक प्रहर में कोटि कोटि स्वर्ण मुद्रा दान करने का फल प्राप्त होता सुना गया है। मनुष्य Nirjala Ekadashi के दिन स्नान, दान, जप, होम आदि जो कुछ भी करता है वह सब अक्षय हो जाता है। यह भगवान श्री कृष्ण का कथन है। Nirjala Ekadashi को विधि पूर्वक उत्तम रीति से उपवास करके मानव वैष्णव पद को प्राप्त कर लेता है।
जो मनुष्य Ekadashi के दिन अन्न खाता है वह पाप का भोजन करता है और इस लोक में वह चांडाल के समान है और मरने पर दुर्गति को प्राप्त होता है। जो ज्येष्ठ मास के शुक्ल पक्ष में Ekadashi को उपवास करके दान करेंगे वे परम पद को प्राप्त होंगे। जिन्होंने Ekadashi को उपवास किया है वे ब्रह्म हत्यारे, शराबी, चोर तथा गुरुद्रोही होने पर भी सब पातकों से मुक्त हो जाता है। हे कुंतीनंदन, Nirjala Ekadashi के दिन श्रद्धालु स्त्री और पुरुषों के लिए जो विशेष दान और कर्तव्य विहित हैं उन्हें सुनो। उस दिन जल में शयन करने वाले भगवान विष्णु का पूजन और जलमयी धेनु का दान करना चाहिए अथवा प्रत्यक्ष धेनु या घृतमयी धेनु का दान उचित है। पर्याप्त दक्षिणा और भांति भांति के मिष्ठानों द्वारा यत्नपूर्वक ब्राह्मणों को संतुष्ट करना चाहिए। ऐसा करने से ब्राह्मण अवश्य संतुष्ट होता है और उनके संतुष्ट होने पर श्री हरि मोक्ष प्रदान करते हैं। जिन्होंने शम, दम और दान में प्रवृत्त होकर श्री हरि की पूजा और रात्रि में जागरण करते हुए इस Nirjala Ekadashi का व्रत किया है, उन्होंने अपने साथ ही बीती हुई सौ पीढ़ियों और आने वाली सौ पीढ़ियों को भगवान वासुदेव के परम धाम में पहुंचा दिया है। हे कुंतीनंदन, Nirjala Ekadashi के दिन अन्न, वस्त्र, गौ, जल, शैया, सुंदर आसन, कमंडलू तथा छाता दान करना चाहिए। जो श्रेष्ठ तथा सुपात्र ब्राह्मण को जूता दान करता है वह सोने के विमान पर बैठकर स्वर्गलोक में प्रतिष्ठित होता है। जो इस Ekadashi की महिमा को भक्तिपूर्वक सुनता अथवा उसका वर्णन करता है वह स्वर्गलोक में जाता है। चतुर्दशी युक्त अमावस्या को सूर्य ग्रहण के समय श्राद्ध करके मनुष्य जिस फल को प्राप्त करता है वही फल इसके श्रवण करने से प्राप्त हो जाता है। हे कुंतीनंदन, पहले दंत धावन करके यह नियम लेना चाहिए कि मैं भगवान केशव की प्रसन्नता के लिए Ekadashi को निराहार रहकर आचमन के सिवा दूसरे जल का भी त्याग करूंगा। द्वादशी को देवेश्वर भगवान विष्णु का पूजन करना चाहिए। गंध, धूप, पुष्प और सुंदर वस्त्र से विधि पूर्वक पूजन करके जल के घड़े के दान का संकल्प करते हुए इस मंत्र का उच्चारण करना चाहिए। संसार सागर से तारने वाले हे देव ऋषिकेश, इस जल के घड़े का दान करने से आप मुझे परम गति की प्राप्ति कराइए। हे भीमसेन, ज्येष्ठ मास में शुक्ल पक्ष की जो शुभ Ekadashi होती है उसका निर्जल व्रत करना चाहिए और उस दिन श्रेष्ठ ब्राह्मणों को शक्कर के साथ जल के घड़े का दान करना चाहिए। ऐसा करने से मनुष्य भगवान विष्णु के समीप पहुंचकर आनंद का अनुभव करता है। तत्पश्चात द्वादशी को ब्राह्मण भोजन कराने के बाद स्वयं भोजन करें। जो इस प्रकार पूर्ण रूप से पापनाशिनी Ekadashi का व्रत करता है, ऐसा मनुष्य समस्त पापों से मुक्त होकर आनंदमय पद को प्राप्त होता है। यह सुनकर भीमसेन ने भी इस शुभ Ekadashi का व्रत आरंभ कर दिया।
तब से ज्येष्ठ मास की शुक्ल पक्ष की यह Ekadashi पांडव एकादशी के नाम से विख्यात हुई। इसे भीमसेनी एकादशी भी कहा जाता है और Nirjala Ekadashi भी कहा जाता है, क्योंकि इस दिन पूरी तरह से निर्जल रहकर व्रत किया जाता है। एकादशी के दिन सुबह जल्दी उठना है और उठकर नित्य कार्यों से निवृत्त होकर स्नान इत्यादि करके सबसे पहले भगवान सूर्यदेव को जल अर्पित कीजिए। फिर अपने घर के मंदिर में आ जाइए। जो भी आपके घर के मंदिर में देवी देवता विराजित हैं, जिनकी आप प्रतिदिन पूजा करते हैं, बिल्कुल उसी प्रकार से उनका पूजन कर लीजिए और शुद्ध घी का दीपक जला लीजिए। और हाँ, जब आप व्रत करते हैं तो व्रत का संकल्प लेना अत्यंत आवश्यक है। तो अपने दाहिने हाथ में जल, पुष्प और तिल लेकर और कुछ पैसे लेकर व्रत का संकल्प ले लीजिए। व्रत का संकल्प सही तरीके से लीजिए, क्योंकि Ekadashi, Nirjala Ekadashi के दिन जब हम संकल्प लेते हैं तो आवश्यक होता है संकल्प लेते समय कुछ बातों का ध्यान रखना। देखिए, अगर आप निर्जल व्रत करना चाहते हैं, इच्छा शक्ति प्रबल है आपकी, आपको लगता है कि आप पूरी तरह से निर्जल रह पाएंगे, तो आपको Nirjala Ekadashi के दिन निर्जल रहकर व्रत धारण करने का संकल्प लेना चाहिए। और जो भक्त निर्जल व्रत धारण करने में असमर्थ हैं, नहीं धारण कर पाते, मन में संशय है किसी प्रकार का, तो भगवान से प्रार्थना कीजिए। मतलब संकल्प लेते समय आपको बोलना है, यथासंभव निर्जल रहने का प्रयास करूंगा या प्रयास करूंगी। इसमें आपको अपनी शक्ति के अनुसार पूरा प्रयास करना होता है। जितना हो सके अधिक से अधिक समय आप निर्जल रह सकते हैं, लेकिन जब आप निर्जल नहीं रह पाते हैं तब आप जल ग्रहण कर सकते हैं। लेकिन अगर आप निर्जला एकादशी का संकल्प निर्जल रहकर व्रत करने का लेते हैं तो उसके बाद आप अगर जल ग्रहण करते हैं तो व्रत को खंडित माना जाता है, बिल्कुल भी आपको की गई एकादशी का फल नहीं मिल पाता है। इसलिए संकल्प लेते वक्त ध्यान रखिए, अपनी इच्छा शक्ति के ऊपर विश्वास करके ही आपको इस एकादशी का संकल्प लेना है। और हाँ, संकल्प लेते समय सबसे पहले अपना नाम बोलना है, गोत्र बोलना है, जिस स्थान पर आप रहते हैं उस स्थान का एड्रेस पूरा दीजिए कि आप इस स्थान पर हैं, और फिर व्रत का संकल्प लीजिए। तो इस प्रकार से सही तरीके से व्रत का अगर आप संकल्प लेंगे तो आपको आपके किए गए व्रत का संपूर्ण फल मिलता है। और संकल्प लेने के बाद आपके हाथ में जो सामग्री है भगवान श्री विष्णु के चरणों में अर्पित कर दीजिए। और हाँ, भगवान से प्रार्थना कीजिए कि हे जगत के पालनहार, हे श्री हरि विष्णु, मुझ पर कृपा कीजिए कि मैं अपना व्रत निर्विघ्न पूर्ण कर पाऊँ। निर्जल रहकर या जलाहार के द्वारा या फलाहार के द्वारा जिस भी प्रकार से आप व्रत करना चाहते हैं कर सकते हैं, लेकिन किसी भी प्रकार से व्रत में विघ्न बाधा न आए, इसके लिए भगवान से प्रार्थना जरूर कीजिए। अब आप भगवान श्री हरि विष्णु के दाहिनी तरफ एक कलश की स्थापना कर लीजिए। किसी भी एक पात्र में आप जल भरकर और उस पर पंचपल्लव रखकर, और पंचपल्लव के ऊपर आपको एक पात्र में थोड़ा सा तिल रखना है, सफ़ेद तिल, और उसी के ऊपर नारियल की स्थापना आप कर सकते हैं। और भगवान के समक्ष शुद्ध घी का दीपक प्रज्वलित कर लीजिए। इसके बाद भगवान श्री हरि विष्णु का जो भी विग्रह आपके पास है आप उनका अभिषेक कर लीजिए। पंचामृत से, कच्चे दूध से, दूध में केसर मिलाकर या जल में हल्दी मिलाकर, जो भी आपके पास उपलब्ध हो उसी के द्वारा भगवान श्री विष्णु का अभिषेक कर लीजिए। इसके बाद पीले वस्त्र उन्हें अर्पित करें, पीले पुष्प उन्हें अर्पित करें, यज्ञोपवीत उन्हें अर्पित करें। यज्ञोपवीत का मतलब होता है जनेऊ।
पूजा की दुकान पर बहुत आसानी से मिल जाता है। ना मिले तो आपके पास जो कलावा होता है उसी में से आप थोड़ा सा तोड़कर यज्ञोपवीत का ध्यान करते हुए भगवान के चरणों में अर्पित कर दीजिए। भगवान का श्रृंगार चंदन से कीजिए। इसके बाद पीले पुष्पों की माला भगवान को अर्पित कीजिए। आप चाहें तो गुलाब या कमल के पुष्प भी भगवान को अर्पित कर सकते हैं। तो जो भी आपके पास उपलब्ध हो भगवान का विधि विधान से पूजन कर लीजिए। ऋतु फलों का भोग भगवान को अर्पित किया जाता है। गर्मी में जो भी फल उपलब्ध होते हैं, शीतलता प्रदान करने वाले फल जैसे कि तरबूज, खरबूज, ये सभी चीज़ें भगवान को इस मौसम में अर्पित की जाती हैं। विशेष रूप से आम का भोग भगवान को जरूर अर्पित करना चाहिए। पके हुए आम का भोग भगवान को अर्पित करने से ऐसा कहा जाता है कि बगुला की योनि से मुक्ति मिल जाती है, तो ये जरूर अर्पित कीजिए। बाकी आपकी अपनी उपलब्धता है, चाहे तो मिठाई का भोग लगा सकते हैं, दूध से बनी हुई मिठाइयों का भोग भी लगा सकते हैं, या मखाने की, साबूदाने की खीर बनाकर भी भगवान को अर्पित कर सकते हैं। और इसके बाद धूप दीप अर्पित करें। फिर आप वहीं बैठकर मंत्रों का जप कर सकते हैं। कोई सा भी मंत्र आप जप सकते हैं, जैसे कि ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः, ओम नमो नारायणाय नमः, ओम विष्णवे नमः। इस प्रकार से भगवान के किसी भी मंत्र का जप आप कर सकते हैं, चाहे तो माला से या फिर करमाला से या फिर यथासंभव बिना गिने भी मंत्रों का जप किया जा सकता है। हाँ, जब आप पूजा कर रहे हैं तो पूजा करते समय पूरे समय मंत्रों का जप चलता रहे, इस बात का ध्यान रखिए। कभी भी मौन रहकर पूजा नहीं की जाती है, मंत्रोच्चारण के द्वारा ही हमेशा पूजा की जाती है। और हाँ, आज के दिन विशेष रूप से जल कलश का दान किया जाता है। तो जल कलश भगवान की पूजा में पहले रखा जाता है। जैसे कि आपने पूजा कर ली, पूजा करते समय ही आपको एक जल का पात्र, आप चाहे तो मिट्टी का पात्र ले सकते हैं, चाहे तो तांबे का पात्र भी ले सकते हैं, चांदी का पात्र भी ले सकते हैं, मतलब आपके पास जो भी सामर्थ्य हो। सबसे आसान होता है, सबके लिए सुलभ होता है मिट्टी का पात्र। तो एक मिट्टी का छोटा सा घड़ा ले लीजिए या सुराही ले सकते हैं, उसमें थोड़ा गंगा जल डालकर शुद्ध जल से उसे भरकर जहाँ पर आप भगवान की पूजा कर रहे हैं उसी चौकी के पास ये जल का पात्र भी रख दीजिए। और इसी में आप चाहें तो थोड़ी सी शक्कर डाल सकते हैं या फिर अलग से शक्कर वहां पर रख सकते हैं। और दक्षिणा स्वरूप कुछ पैसे उसके पास रख दीजिए, मतलब घड़े के पास ही, घड़े के ऊपर आप कुछ दक्षिणा स्वरूप पैसे रख सकते हैं। जितना भी आप दक्षिणा देना चाहते हैं, धन दान करना चाहते हैं, अपनी सामर्थ्य के अनुसार धन वहीं पर रख दीजिए। ये सभी चीज़ें दान में जाएंगी, इस बात का ध्यान रखिए। और जो चीज़ें आप भगवान को अर्पित करते हैं, फल या मिठाई, उसमें से भी कुछ चीज़ें आप दान करेंगे, कुछ चीज़ें परिवार के सभी सदस्य मिलकर प्रसाद स्वरूप ग्रहण करेंगे। तो इस प्रकार से सुबह की पूजा पूर्ण करने के बाद आप भगवान की आरती कर लीजिए। और दिन भर आपको व्रत धारण करना है, निर्जल रहना चाहते हैं, जलाहार रहना चाहते हैं या फलाहार रहना चाहते हैं, ये पूरी तरह से आपकी अपनी इच्छा पर निर्भर करता है, सामर्थ्य पर निर्भर करता है। लेकिन Nirjala Ekadashi के दिन पूरे दिन पूरी रात्रि, मतलब पूरे 24 घंटे इस बात का ध्यान रहे कि हर समय हर क्षण भगवान श्री हरि विष्णु के चरणों में आपका ध्यान लगा रहे। कोई ना कोई मंत्र हर समय मन में चलता रहे, मानसिक जप करते रहिए। चाहे तो आप मोबाइल पर चलाकर भी सुन सकते हैं, घर में भी आप मंत्रों की ध्वनि मोबाइल के द्वारा कर सकते हैं, ताकि हर समय हर किसी के कान में मंत्रों की ध्वनि गूंजती रहे।
आप स्वयं भी मानसिक रूप से मंत्र जप कर सकते हैं, भगवत गीता का पाठ कर सकते हैं बैठकर। भगवान श्री विष्णु के सामने एक अखंड दीपक सुबह से लेकर अगली सुबह तक के लिए जला दीजिए और वहीं बैठकर मंत्रों का अधिक से अधिक जप कर सकते हैं। जब भी आपको समय मिलता है बैठकर विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ आप कर सकते हैं, चाहे तो भगवत गीता का पाठ कर सकते हैं, गजेंद्र मोक्ष का पाठ कर सकते हैं, रामचरितमानस का पाठ कर सकते हैं। मतलब अपनी इच्छा के अनुसार पूरे दिन किसी न किसी पाठ को करते रहिए ताकि मन आपका भगवान श्री विष्णु के चरणों में लगा रहे। और इस प्रकार से जब आप पूजा आराधना में मन लगाकर रखेंगे तो प्यास भी कम लगती है। Nirjala Ekadashi है, कोशिश कीजिए रात्रि में जागरण करने का, मतलब जितना समय आपसे हो सके उतना समय तो ज़रूर रात्रि जागरण कीजिए, भजन कीर्तन कीजिए, भगवान श्री विष्णु के चरणों में अपना मन लगा कर रखिए। और फिर अगले दिन यानी कि द्वादशी तिथि में सुबह जल्दी उठकर स्नान इत्यादि से निवृत्त होकर भगवान श्री विष्णु की पूजा करके और सूर्यदेव को जल अर्पित करने के बाद ब्राह्मण को दान दक्षिणा देने के बाद आप स्वयं भी शुभ मुहूर्त में अपना व्रत खोल सकते हैं, व्रत का पारण कर सकते हैं। Ekadashi तिथि प्रारंभ हो रही है 30 मई को दोपहर में एक बजकर नौ मिनट पर और समाप्त होगी 31 मई को दोपहर में एक बजकर छियालीस मिनट पर। द्वादशी तिथि प्रारंभ हो रही है 31 मई को दोपहर एक बजकर छियालीस मिनट पर और समाप्त होगी 1 जून को एक बजकर उनतालीस मिनट पर। तो द्वादशी तिथि में ही व्रत का पारण किया जाता है और पारण का शुभ मुहूर्त हमें 1 जून को प्राप्त हो रहा है। 1 जून को सुबह पाँच बजकर तेईस मिनट से सुबह आठ बजकर नौ मिनट तक पारण करने का यानी कि व्रत खोलने का शुभ मुहूर्त है। व्रत खोलने की कुल अवधि होगी 2 घंटे छियालीस मिनट की। तो इसी शुभ मुहूर्त में आपको अपना व्रत खोलना है। व्रत खोलने के लिए आप सबसे पहले चरणामृत लीजिए। भगवान श्री हरि विष्णु का अभिषेक किया हुआ जो जल होता है उसे अपने दाहिने हाथ में लेकर और तुलसी पत्ते के साथ इसी को निगलकर सबसे पहले व्रत खोला जाता है, क्योंकि बिना तुलसी पत्ते के एकादशी का व्रत संपूर्ण नहीं माना जाता, इसलिए इसी प्रकार से आपको अपना व्रत खोलना चाहिए। इसके बाद जो भी शुद्ध और सात्विक भोजन आप खाना चाहते हैं बनाकर सबसे पहले भगवान को भोग अर्पित कीजिए। उसके बाद गौ के निमित्त उसी भोजन में से आप निकाल दीजिए। फिर ब्राह्मण को घर बुलाकर भोजन कराइए और उसके बाद शुभ मुहूर्त में आप स्वयं भी भोजन कर सकते हैं। अगर ब्राह्मण को घर बुलाना संभव ना हो तो ऐसे में ब्राह्मण के निमित्त दान की सामग्री निकालकर और ब्राह्मण को दान करने के बाद स्वयं भी शुभ मुहूर्त में आप अपना व्रत खोल सकते हैं, व्रत का पारण कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो से आपको लाभ अवश्य होगा। अच्छी लगी हो वीडियो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो। मैं मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।